Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा खस्ता और बहुत ही ज़्यादा करारा नाश्ता। इस नाश्ते को आप बहुत ही कम समय में बनाकर रेडी कर सकते हैं और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। अगर आप एक बार इस नाश्ते को बनाकर खाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। तो आटा लगाने के लिए यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे गेहूं का आटा। इसे हमने अच्छे से छान लिया है। तो एक कप जितना गेहूं का आटा लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद आपको इसमें ऐड करना है एक चौथाई चम्मच जितनी मेल्टेड घी। अगर आपके पास घी नहीं है तो आप कोई भी ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो बस आपको कड़वा तेल नहीं डालना है, इसके अलावा आप कोई भी ऑयल इसमें ऐड कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी डालने से हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और करारा बनेगा। तो देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और इसका हम सेमी सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। जैसे हम नॉर्मल चपाती बनाने के लिए आटा लगाते हैं, सेम उसी तरह से आपको इस आटे को लगाना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा आटा काफ़ी अच्छे से गुन गया है। तो इसे हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मसल लेंगे ताकि हमारा जो आटा है वो अच्छे से स्मूथ हो जाए। जैसे ही हमारा आटा अच्छे से गुन जाएगा, हम इसे दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। तो देखिए आटा हमारा काफ़ी अच्छे से गुन गया है। तो इसे हम रेस्ट पे छोड़ देते हैं, तब तक कि अपनी हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड, स्टफिंग तैयार करने के लिए हम एक पैन में डालेंगे दो छोटे चम्मच के करीब तेल और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। तो फ्रेंड, जीरे को हम अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी सौंफ। तो मोटे दाने वाली सौंफ का इस्तेमाल करना है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी खड़ी धनिया। इन दोनों से ही हमारे नाश्ते का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। आप चाहे तो इन्हें थोड़ा सा दरदरा कूट के भी इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे पिंच ऑफ हींग डाइजेशन के लिए। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। तो प्याज को डालकर हम दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से भूनेंगे। तो प्याज का कच्चापन दूर हो जाए और ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए तब तक ही इसे पकाना है। बहुत ज़्यादा आपको इसके अंदर कलर नहीं लाना है, यानी कि ओवर कुक नहीं करना है। तो देखिए यहाँ पर हमारी प्याज काफ़ी अच्छे से कुक हो चुकी है और इसने जो तेल है उसको अच्छे से सेपरेट कर दिया है। तो देखिए इस तरह से आपको प्याज को भून लेना है। उसके बाद आपको इसमें ऐड करना है दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। तो हरी मिर्च को भी डालकर हम इसे एक मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारी प्याज बहुत अच्छे से भुन चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से स्पाइस। तो कलर के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना हल्दी पाउडर। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच जितना हम इसमें ऐड करेंगे भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर।
तो इन सारे मसालों को डालकर अब इसे हम अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट के लिए भूनेंगे ताकि हमारी जो मसाले हैं वो अच्छे से कुक हो जाए और इसमें बहुत ही अच्छे से खुशबू आने लगे। तो जैसे ही हमारे मसाले अच्छे से कुक हो जाएँगे तब हम इसमें ऐड करेंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं तो इसे हम हाथों से ही अच्छे से इस तरह से मैश करके डाल देंगे। आप चाहें तो इन्हें कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। तो देखिए सारे आलू को हमने अच्छे से मैश कर लिया है तो अब इसे हम फटाफट से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इन मसालों के साथ आपको आलूओं को एक से दो मिनट के लिए और अच्छे से भून लेना है ताकि आलू के अंदर जो भी मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और सारे मसाले आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएँ आलू में। तो तो देखिए यहाँ पर हमारे आलू काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक के बाद अपने नाश्ते को थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला पाउडर। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह पर अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और इन सभी चीज़ों को डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारी ये चटपटी सी स्टफिंग बनकर रेडी हो चुकी है। इसे आपको अब ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। तो अब अपनी गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक हमारी स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक कि अपने आटे को हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आटा हमारा काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब इसकी हम फटाफट से लोइयाँ तोड़ लेंगे। तो बिल्कुल मीडियम साइज़ की छोटी छोटी बॉल्स आपको तैयार करनी है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं, जैसे हम पूड़ी की लोइयाँ बनाते हैं सेम उसी तरह से आपको इसकी लोइयाँ बनानी है। और इस तरह से लोइयों को अच्छे से हाथों से चिकना कर लेना है ताकि जब हम इसे बेलें तो बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आए। तो अब अपनी एक लोई को हम ले लेंगे और इसे हम बेलना स्टार्ट करेंगे। तो इसे बेलने के लिए आपको किसी तरह के सूखे आटे को लगाने की ज़रूरत नहीं है इसके ऊपर, क्योंकि हमने आटे में थोड़ा सा घी डाला था। तो मोवन डालने से हमारा जो आटा है वो चकले पर बिल्कुल भी चिपकता नहीं है और बहुत ईजिली बेल जाता है। तो देखिए इस तरह से थोड़ी सी थिक रोटी आपको बेलनी है। उसके बाद हमने जो अपनी स्टफिंग तैयार की थी उसे हम एक से दो चम्मच के करीब इसके ऊपर रखेंगे और इसे हम हल्का सा प्रेस कर देंगे। उसके बाद इस तरह से हम इसे अच्छे से सील कर देंगे। जैसे हम आलू का पराठा या फिर कचौड़ी को फिल करते हैं सेम उसी तरह से आपको इसे फिल करना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। तो इसे हमने राउंड शेप में बनाया है, आप चाहे तो इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को बनाकर हम रेडी कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरह से आपको सारे नाश्ते को बनाकर रेडी करना है। इसके बाद अपने नाश्ते को फ्राई करने के लिए हम एक पैन में थोड़ा सा तेल गरम करेंगे। तो दो से तीन चम्मच के करीब ही तेल लेना है, बहुत ज़्यादा तेल नहीं लेना है। तो बस इतने से तेल में हमारा नाश्ता काफ़ी अच्छे से कुक हो जाएगा। तो इसे अब हम अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा एक एक करके अपने नाश्ते को हम इस तरह से इसके ऊपर रख देंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से कुक होने देंगे एकदम मीडियम फ्लेम पर। बहुत ही कम फ्लेम पर आपको इसे कुक करना है ताकि हमारा जो नाश्ता है वो अच्छे से कुक हो जाए। जैसे ही ये लगे एक साइड से अच्छे से कुक हो गया है तो आपको इसे पलट देना है और पलट करके आपको इसे दूसरी साइड भी अच्छे से कुक होने देना है। जैसे जैसे हमारा नाश्ता कुक होता जाएगा आप देखेंगे इसका जो साइज़ है वो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। जब इस नाश्ते को हम मीडियम फ्लेम पर पकाते हैं तो ये अंदर से थोड़ा सा फूल जाता है। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे अलट पलट कर दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही फ्राई करना है। तो बहुत ही कम तेल में हमारा ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए कितना प्यारा सा कलर आ चुका है हमारे नाश्ते में। तो इसे अब हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। तो इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को हम बनाकर रेडी करेंगे। तो चलिए फ्रेंड मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ।
तो यहाँ पर हम इस नाश्ते को पिज़्ज़ा कटर से इस तरह से कट कर लेंगे और आप देख सकते हैं इसके अंदर कितनी अच्छी सी फीलिंग भरी हुई है और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है इस नाश्ते का, एकदम समोसे कचौड़ी जैसा। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही कम तेल में बहुत ही हेल्दी तरीके से हमने इसे बनाया है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा tasty है। तो आप इसे किसी भी चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। I hope आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thanks for watching.